नमस्कार मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है चलिए आज बनाते मैंगो केक यह देखिए हमने एक कटोरी भर के आम ले लिया है छील के काटके यह आम रपाली आम है दसाहरी थे थोड़े बड़े होते हैं इसको पीस लिया है हमने देखिए अच्छा महीन इसका पेश्ट बना लिया है कि पूरा उसका मेजर एक कप सूजी लिया है यह देखिए उसी से यह सूजी का आधा सक्कर लिया है उसी घटोरी से इसको अच्छे से मिला लेते हैं जब तक सक्कर भूल न जाया अच्छे से हमने मैदा नहीं डाला है बच्चों के लिए तो बहुत ही हिल दी रहता है मैदा नुक्सान करता है यह हमने घी डाल दिया है दो टेवली स्पून है पूरा आपके पास घी न हो तो बटर भी डाल सकते हैं इसकी जगए यह आधा कटोरी हमने दूट डाल दिया पूरा मलाई मलाई है दूट का आपके पास न हो तो इसके जगए आप मिल्क पाउडर ले सकते हैं हमने जो घर में चीज है उसी से बनाया है बहुत ही हिंदी होता बच्चों के लिए आप बना के टिफिन में भी रख सकते हैं देखिए इसको आधे घंडे के लिए रख देते हैं तब तक कर लेते हैं इसको प्रिएट कर लेते हैं कड़ा ही रख दिया है इसमें इन नमक डाल दिया है इस्टेंड डग दिया आपके पास नहोते इसके जगह आपका टोरिय प्लेट कुछ भी रख सकते हैं थोड़ा से उपर रहे ये एक पाउश पूरा इनो है आपके पास सीनों नहोत इसके जगह एक चम्मच बेकिंग पाउडर और उसका बेकिंग पाउडर का हाफ मीठा सोडर डाल के बना लीजेगा वैसे तीनों हर जगह मिल जाता है यह थोड़ा से दूट डाल के उसको हमने मिला दिया उसमें यह हमने बटर से इसको ग्रीज कर दिया है पूरा कि अगर अगर नए आएं तो सब्सक्राइब करिए यह हमने बटर पेपर लगा दिया है इसके उपर भी ग्रीज कर रहे हैं कि बहुत ही स्वादिष्ट बनता है कि यह देखिए पूरा डाल रहे हैं इसको कि यह अच्छे से ठोक दीजिएगा थोड़ा सा तो उसको निकल जाता है तो अच्छा परावश्ट से हावाराती जो अंदर इसको हमने मेडियम कर दिया है न तेज है न धीमा है बीच में करना है आपको तीस से चारीस मिनट लगते हैं पकने में यह देखिए चारीस मिनट वाद यह देखिए मारा पक गया अच्छे से पूरा दिखने लगा किनारे से आप उसको चेक कर सकते हैं यह देखिए चक्कू डाल के जब बिल्कुछ साफ निकले तो मालीज अच्छे सपक गया है पूरा ही देखिए यह हमने निकाल लिया है थोड़ा सा ठंडा होगा अभी गरम है यह देखिए दिख रहा है न सुन्दर जितने हमारे पुराने सब्सक्राइबर उनको बहुत बहुत धन्यवाद अगर नए आए तो प्लेज सब्सक्राइब करके जाईएगा बहुत अच्छा लगता है हमको अभी हम काट के दिखाते हैं आपको देखिए थोड़ा सा काट रहे हैं यह देखिए है न बढ़ी है स्पंजी देखिए इसको लगा देते हैपी वर्डे यह मेरे बेटे का जनम दिन था तब बनाया था हमने जरूर बना के खाईएगा अभी आम का सीजन है थैंक यू